कुछ लोग अपने स्वास के साथ ऐसा खिलवार करते हैं जिसको देख डॉक्टर भी हैरान हो जाते हैं जिसका नजारा इस समय चल रही नवरात्री में देखने को खूब मिल रहा है उपवास के नाम पर खाना पानी तो छोड़ ही देते हैं साथ कुछ लोग ऐसे भी हैं कि एक चकापर दिन रात नौ दिन तक लेटे रहना और नित क्रिया तक छोड़ देना उनके अनुसार ये तैयारी वो नवरात्री आने के हफ्तों पहले शुरू कर देते हैं मतलब खाना ही नहीं खाते ऐसे में खास कर महिलाओं के स्वास पर बहुत बुरा असर पड़ता है पेशेक खबर लहरिया की ये खास रिपोर्ट कब से अपने शरी पे जवारा रख रहे हैं इसार रख वाए ते रख वाए थे नहीं रख वाए थे पाशार ने रख वाए थे पुई साल हमां दिमाग काया रहे तो रोटे नी खान दे दिमाग भामादे थे आज कल के दौर में एक सबसे महत्वपूर्ण चीज जिसको हम सबसे जादा नजर अंदाज करते हैं वो है हमारा स्वास्त जबकि स्वास्त पर सबसे जादा ध्यान देने की आवशक्ता होती है जब तक आप शारीरिक रूप से स्वास्त नहीं हैं आप अंदर से जादा देर तक खुश नहीं रह सकते और नहीं किसी काम में जादा देर तक ध्यान लगा सकते हैं लेकिन अंद विश्वास की आड़ में महिलाएं किस तरह अपने स्वास्त के साथ खिलवार करती हैं ये आपके सामने हैं ये मैं नहीं बलकि डॉक्टरों का कहना है कि ऐसा करने से महिलाओं को बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है व्रत को भूख हरताल की तरह करना स्वास्त के साथ खिलवार है खाने पीने की जरूरी चीज़ें शरीर को ना मिलने पर पानी की कमी, पोशण की कमी होने से परिशानिया सामने आने लगती है नतीजन जल्दी ही शरीर लाचार और बीमार लगने लगता है ऐसे व्रत करने पर फाइदा कम नुकसान जादा होने की आशंका रहती है कि पत्मी हैं तो आपको नहीं लग रहा है कि उनके सेहत में प्रुभा पड़े हैं लगता तहां मनू नो दिन जी ओर पंदा दिन तो खाना खाते नहीं बिल्कुल नहीं कोई नहीं है जैसे इस समय महिलाएं बडेदी चल रही है किसी ने पंदर दिना से खाना छोड़ दिया है उनके स्वास के लिए किस तरह का हानिकारत है क्या है ये फक चीजे तो अंदर वियस्तु वाला काम काता है ना एा रहरा दीस्तु आसे खूल को अगूं के रही है कि तुमारे मन के अंदर इतनी शक्ति थुमारे मन के अंदर नर को तुम मानो भगवान को लेकिन ढिलुके प्यासे रहे कर यह बोगवान कहता नहीं हो तो उनकी अपनी अंतरात में गयती ही चोलों में भूंके रहना प्यास रहना तो रहे लेती हैं ठीक है लिकिन अच्छी चीज नहीं है स्वास के लिए तो बिल्कुल अच्छा नहीं है कि अफिक कभी इससे और तो को काफी दोपी करना था मैं जाता है। जान is born the company in the house ग्रडाइट है कॉझ और दुम गला बाटेशी सुनियं नहीं जाती है। उन्यद्मgeb स्वीा 23 sir अभी एक खिरिया सला की महिला है उन्होंने अपने सरीज में जो आरब हो आए है और मतला नादेवियन के आठ दिन पहले से खाना पानी चोड़ दिया था और अभी नादेवी चल रही है और नादेवी में ना दिन वो कुछ भी पानी के वल दो चम्मज बताया जा रहा है कि अब छाहिए यह तो आज कर देती हैं इसी महिलाओं के लिए थाकर महिलाओं का आप देखती हैं है यह तुम भूंके अपने सरीर को कश्च दे रहे है और भगवालन ने जाता है यह तो अग्षफ रहता है पर आज कल दिवाने में इतना ज्यादा अन्ज विस्वास रही न आप की भासा?